हे गाइस तो चलिए आज बनाते हैं बहुत ही इजी और बहुत ही यम्मी Pizza Roll की recipe, वो भी घर पे। तो सबसे पहले क्या करेंगे, एक बोल लेंगे, उसमें डालेंगे आधा कप दही। कोई भी दही ले सकते हैं आप, घर की जमी या बाहर की। और फिर उसमें डालेंगे हम एक छोटी चम्मच नमक, एक छोटी चम्मच चीनी और थोड़ा सा यहाँ पे एक चौथाई छोटी चम्मच बेकिंग पाउडर और एक बड़ी चम्मच कोई भी रिफाइंड ऑयल डाल सकते हैं आप इसके अंदर। अब इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और जब सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाए ना, तब हम इसमें डालेंगे मैदा। तो यहाँ पे मैंने डाला है एक कप भर के मैदा और उसके बाद उस मैदे को ना इसके साथ हम अच्छे से गूंद लेंगे। और यहाँ पे अगर आपको लगे कि मैदा कम हो रहा है तो आप थोड़ा सा तीन चार चम्मच मैदा और ऐड कर सकते हैं दही की कंसिस्टेंसी के हिसाब से, जिस हिसाब से आपको लगे कि डो आपका बिल्कुल बन के रेडी हो जाएगा। और अगर कम लग रहा है तो आप थोड़ा सा दही की जगह पे यहाँ पे पानी की क्वांटिटी बढ़ा दीजिए थोड़ा सा और उसका एक सॉफ्ट सा डो बना के रेडी कर लीजिए। और उसके बाद जब हमारा डो रेडी हो जाएगा तब हम इसे खूब अच्छे से पहले मसल लेंगे, फिर उसके बाद इसे रेस्ट करने देंगे दस मिनट के लिए और दस मिनट के बाद डो को एक बार और मसल लेंगे। उससे क्या होगा कि जो हमारा डो है बहुत ही आप देखेंगे कि सॉफ्ट हो गया होगा और हमें बिल्कुल सॉफ्ट डो ही बनाना है इसके लिए। अब क्या करेंगे, यहाँ पे तो मैंने जितना एक कप मैदा लिया था तो मैं इसका पूरा एक ही पेड़ा बनाऊँगी, बड़ा सा, हल्का सा ऑयल लगा लेंगे इसको और अच्छे से। फिर उसके बाद देख रहे हैं आप कि मैंने कितने अच्छे से इसको फेंट लिया है, मतलब एकदम स्ट्रेची सा बना दिया है बिल्कुल मसल मसल के एक फ्लोर पे। अब क्या करेंगे, पेड़ा जैसा बन जाएगा तो इसे रोटी की तरह हमें बेलना है, बिल्कुल बहुत लंबा सा बड़ा सा बेल लेंगे। पहले हाथों से इसको अच्छे से थपथपा लीजिए, फिर बेलन लीजिए और इसको जितना बड़ा आप बेल सकते हैं उतना बड़ा इसको बेल लेना है। बहुत ज़्यादा पतला नहीं बेलेंगे क्योंकि अगर हम बहुत ज़्यादा पतला करेंगे तो इसकी जो स्टफिंग है ना वो फट के बाहर आ जाएगी, तो थोड़ा सा मोटा रखेंगे। फिर उसके बाद हम इसके ऊपर डाल देंगे पिज़्ज़ा पास्ता सॉस डाल दीजिए या शेज़वान चटनी जो होती है आप वो डाल सकते हैं या कोई भी अपने मनपसंद की जो सॉस वगैरह है वो डाल दीजिए। और ऊपर जो भी सब्ज़ी आपके पास इजीली अवेलेबल हो उनको बारीक बारीक कट करके डाल दीजिए। जैसे शिमला मिर्च डाल सकते हैं, प्याज, टमाटर, कॉर्न डाल सकते हैं, गाजर वगैरह जो भी आपके पास हो या जो आपको पसंद हो वो आप डालिए और जो ना पसंद हो आप उसको स्किप कर दीजिए। तो आप देख सकते हैं कि मैंने इस तरीके से डाल दिया, ऊपर से थोड़ा सा फ्रेश कटा हुआ हरा धनिया भी डाल दिया। फिर उसके बाद अब Pizza Roll है तो यहाँ पे चीज़ तो बनता ही है, तो हमने यहाँ पे चीज़ भी डाल दिया अच्छे से। और उसके बाद थोड़ा सा चिली फ्लेक्स, ऑरिगेनो जो भी आपको डालना चाहें वो आप डाल दीजिए। अगर ऑरिगेनो वगैरह नहीं है तो यहाँ पे आप थोड़ा सा अजवाइन और चाट मसाला भी यूज़ कर सकते हैं। अब उसके बाद जब सारी हमने ऊपर से जो सब्जियाँ हैं वो और सीजनिंग वो सब डाल दिया तो हम इसको ना ऐसे साइड से धीरे धीरे उठा के बिल्कुल इसको ऐसे रोल करेंगे और जो कॉर्नर्स है ना वहाँ से इसको चिपकाते रहेंगे ताकि ये बिल्कुल भी इसकी स्टफिंग बाहर ना निकले।
एडिशनल जो ऊपर का पार्ट था उसको भी हमने चिपका लिया। अब इसे हम चाकू से बड़े प्यार से ऐसे कट कर लेंगे पीसेस में और जो भी स्टफिंग बाहर निकल रही है उसको एडजस्ट कर लेंगे हाथों से और इसको चिपका के इसकी ऐसे गोल गोल शेप्स बना के रेडी कर लेंगे। फिर एक कढ़ाई लेंगे, उसके ऊपर कोई भी बटर पेपर या जो फ़ूड रैप होता है आप वो रख दीजिए और उसके बाद ये जो स्टफिंग हमने भर के रखी हुई थी इन रोल्स में, इनको बड़े ही प्यार से ऐसे उठाना है और अगर थोड़ी सी टेढ़ी मेढ़ी हो गई ना कोई दिक्कत नहीं है, बस हाथों से प्रेस करके ऐसे रख दीजिए। और यहाँ पे हम कोई भी घी तेल कुछ यूज़ नहीं कर रहे हैं, ऐसे ही रखा है और ऊपर से थोड़ा थोड़ा चीज़ और डाल दिया।
सिर्फ।
अब यहाँ पे बिल्कुल लो फ्लेम पे इसे 15 से 20 मिनट हम पकने देंगे। बीच बीच में आप चेक करते रहिए कि जो चीज़ है वो मेल्ट हो गई है और जो साइड का मैदा वाला पोर्शन है वो अगर हाथ में नहीं चिपक रहा है, ईजिली पक चुका है, तो उसके बाद जो गैस है उसको बंद कर देना। और ये देखिए थोड़ा सा हार्ड हो गया है, मतलब कि ये पक चुका है। अब इसे यहाँ से पेपर से निकाल लेंगे और झटपट आपके इंस्टेंट pizza roll गाइस बन के रेडी हो जाएँगे। तो बिना झंझट बिना तेल के हमने फटाफट से बिना ओवन के ये सब गैस में बना लिया। तो बस बिल्कुल बेसिक सामान से आप बनाइए, खाइए और इन्जॉय कीजिए। तो होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। Thank you for watching.